तो हेलो आज आज हम जा रहे प्रैक्टिस कोशन का कुछ कोशन को सॉल्व करने जो कि लास्ट वीडियो में मैंने आपको दिया था तो अगर आपने उसको सॉल्व नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा डाउनलोड कर लेना उसको उस पीडियाफ को और फिर से ट बरते तो इसमें लिखा हुआ कि create a variable named first and assign a string value to it बंहां को एक variable बनाना जिसका नाम first होगा और उसमें हमको एक isStream value store करना मतलब कि हमको string value store करना है तो हम उसमें क्या store कर सकते हैं जैसे कि हम अपना नाम को सकते हैं इसको करने के बाद हम यहंपे simply इसको हम Print करेंगे और इसमें noir ृस्प लिख देढ़ीए तो देखो question बोल्ला है कि एक वेरियेबल बनाओ जिसका नाम first हो और उसमें एक string value store करो जैसे कि यहां पर मैंने अपना नाम store किया है यहां पर इसके बदले हम कुछ भी store कर सकते वह string होना चाहिए और अब इसको run करके देख लेते कि code run करने के बाद हमारा यहां पर अभिशेक print हो गया तो देखो यह हमारा question को solve कर दिए क्या कि इसमें बस करना था कि एक first नाम का variable बनाना था और उसमें हमको एक string store करना था यह तो होगे हमारा first question अब second question देखते second question में लिखा हूँ है कि create a variable name x and assign a value 100 to it मतलब कि हमको एक x नाम का variable बनाना और उसमें हमको 100 store करना है वैली तो simply हम x equals to 100 कर दिये और अब इसको हम print करके देखते हैं और अब इसको हम run करके देखते हैं तो यहां पर देखो हमारा यहां पर अभिशेक और 100 print हो गया तो same पहला और दूसरा question भी same था उसमें string store करना था इसमें हमको integer store करना है अगला question दिया हुआ है देखो इसमें लिखा हुआ है display the sum of 5 plus 10 using two variable x and y इसमें बोलना है कि हमको दो variable use करना है तो यहां पर हम क्या करते हैं सबसे पहले लिखते है question 3 यहां पर देखो हमको 2 variable use करना है पहला है तो हमको x यूज करना है दूसरा हमको y यू यूज से तो यह हमको दिखाना है तो हम क्या करेंगे simply हम को क्या करना पड़ेगा पहला एक variable हमको बनाना पड़ेगा ठीक है तो नीचे में हमारा दिया हुआ है है Y equals to 10 इसका मतलब पहले Сवह डियों देते हैं y equals to 10 हमारा दिया हुआ ठीक है और हमको क्या करना था हमारे पास दो variable था X और Y और हमको दिखाना था 5 प्लस 10 का Sum तो एक ωरम हमारे पास ओली है जिसका 10 ५ेलु है तो दे देंगे और हमारे पास X और बच्षा उसक venues five तो हम क्या करेंगे, वार हमारा वरियेबल पहले से बना वाँ है, तो हम क्या करेंगे, X equals to हम, 5 देदेंगे, और उसके बाद यहां पर एक और दिया हुआ है, print x-y, तो पहले इसको पुरा करते है, print हम लिखेंगे, और उसमें हम लिखेंगे, इसको में ऊतार दिये हमको क्या करना है संप निकरना पर हमस्म का साइन दे देना है और कुछ निकरना अब इसको हम रन करके देखते हैं तो देखो यहां पर हमारा 15 भी प्रिंट हो चाई तो कोशन में कुछ निक था उसमें बस यहीं बोला कि हमारे पास धो वेरियबले एकस y और उसका sum हमको 5 plus 10 का दिखाना जिसमें हमारा print statement लगा के दिया हुआ था y equals to 10 दिया हुआ था तो हम कुछ नहीं किये जैसा question में था उसको हम code में convert कर दिये तो यह हमारा third question था अब हमारा fourth question के आ गया आते हैं तो fourth question में दिया हुआ है the following code example would print the data type of x what data type would that be इसका मतलब क्या हमारा पास एक variable दिया हुआ x equals to 5 हमको क्या करना हमको इसका data type पता करना तो simply हमको क्या करना पड़ेगा data type पता करने के लिए print लिखना पड़ेगा और उसके अंदर हमको लिखना पड़ेगा type और उसके अंदर हमक एक स्य यहां पर हम विख्सावह सी उसके तो यहां पर हम एक स अल्येटी यूजडी है यहां पे यहां पर 10 देते हैं और यहां पर प्रिंट में हम टाइब मैं एक 시간이 लूइन और यहां पर पैकलास स सवाल्वरुन में हम स्यूल करके लास्ण दिया हुए सेनओ है इसमें हमको डेटा टाइप ही बता करना है तो अब यह सबात है Hello World दिया हुआ है तो कुछ नहीं हो क्या होगा यह आपको देखना है तो यह as a quiz आपके लिए आपको बताना comment में कि यह Hello World का कौँछा डेटा टाइप होगा तो thanks for watching my video अगर यह PDF आपके पास नहीं है तो description में लिंक होगा डाउलोड कर लेना बाई झालोड़ो देखना है झालोड़ो देखना है झाल झाल